नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel goal of you पे। जैसा कि आप सभी को पता है कि Bihar Police का एग्ज़ाम दो तिथि को यानी कि मार्च महीने में होने जा रहा है। यहाँ पे हमने दो तिथि डाला है, यहाँ पे मंथ के लेकर आप कंफ्यूज मत हो, कमेंट ना करें। यहाँ पे दो तिथि यानी एक एग्ज़ाम चौदह तारीख को मार्च में है, तीसरा मंथ में, और दूसरे एक एग्ज़ाम इक्कीस मार्च को है दो हज़ार इक्कीस में। तो इसके अनुसार मैंने कुछ साइंस का Question तैयार किया जो कि दो वीडियो पहले ही साइंस का अपलोड हो चुका है और ये तीसरा वीडियो, ये साइंस का तीसरा वीडियो होने जा रहा है। और सिर्फ चौदह तारीख को जो एग्ज़ाम होने वाला है उनके लिए सिर्फ अभी आठ दिन ही बचे हुए हैं। तो उनके अनुसार आठ में से दो दिन छोड़ दिया, यानी कि छः दिन में आप लोग को एक हज़ार Question साइंस का Question कंप्लीट कराना ही है, कराना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप एक बार वीडियो को ज़रूर देखें, बहुत ही साइंस का महत्वपूर्ण Question है, एक बार वीडियो को कम से कम ज़रूर देख लें। तो चलिए Question को शुरू करते हैं। Question नंबर फर्स्ट, पहला Question है, कृत्रिम उर्वरक में सामान्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और तीसरा तत्व कौन सा होता है? तो कृत्रिम उर्वरक में नाइट्रोजन, फास्फोरस और के अलावा तीसरा तत्व जो होता है वो पोटेशियम होता है। कृत्रिम उर्वरक में तीसरा तत्व जो होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस के अलावा पोटेशियम होता है। अगला Question है दो नंबर Question, एक दूसरे के अंदर चिपके हुए दो मगों को ठंडे पानी के उपयोग से आप कैसे निकाल सकते हैं? जैसे कि ठंडे के दिन में देखते होंगे कि थाली में थाली भी चिपक जाता है, जो कि दोनों को अलग करने में बहुत कठिनाई होती है। उसी प्रकार के यहाँ Question है, दो मगों एक दूसरे से <clears throat> चिपक गए हैं तो उन दोनों को अलग कैसे करेंगे? तो उन दोनों को अलग करने का तरीका है अंदर के मग में ठंडा पानी डालकर। जब आप अंदर की मगों में ठंडा पानी डाल देंगे तो वो दोनों मग अलग हो जाएंगे। चलिए तीसरा नंबर Question देखते हैं। यह किसने यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? कह रहा है Question, यह किसने प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे पूरे सौरमंडल का सूर्य हमारे पूरे सौरमंडल का केंद्र है और ये पृथ्वी और ये पृथ्वी उसकी परिक्रमा यानी कि सूर्य की परिक्रमा पृथ्वी करती है। ये किसने सर्वप्रथम कहा? तो वे कहा कोपरनिकस। कोपरनिकस नामक वैज्ञानिक ने ही कहा कि पृथ्वी सॉरी सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। चार नंबर Question देखते हैं, महासागरों में ज्वार और भाटा। महासागर में जैसे महासागर, इसमें ज्वार और भाटा की उत्पत्ति से के क्या कारण है, यानी कि ज्वार और भाटा के उत्पत्ति का कारण महासागर में क्या है? तो सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से होता है। ज्वार और भाटा की उत्पत्ति महासागर में सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त यानी कि दोनों को संयुक्त प्रभाव से ही होता है। चलिए पाँच नंबर Question देखते हैं, गांव में एक बड़े पात्र में दही को बिलोर मक्खन निकाला जाता है। कह रहा है गांव में बड़े पात्र में दही को बिलोर बिलोर कर यानी कि दही को बिलोर कर मक्खन निकाला जाता है। इसमें भौतिकी के सिद्धांत का उपयोग किया जाता है, यानी कि भौतिकी के किस सिद्धांत को दही को बिलोर कर मक्खन निकालने में किया जाता है। तो ये सिद्धांत है अपकेंद्रण, अपकेंद्रण यानी कि सेंट सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन के द्वारा किया जाता है। दही से मक्खन निकालना बिलोर कर अपकेंद्रण के द्वारा किया जाता है। चलिए छः नंबर Question, जेट इंजन किस सिद्धांत पर काम करते हैं? जेट इंजन जो है वो किस सिद्धांत पर काम करते हैं? तो वो रैखिक संवेग के सिद्धांत पर काम करते हैं। जेट इंजन जो होता है वो रैखिक संवेग के सिद्धांत के संरक्षण सिद्धांत के काम उस पर काम करते हैं। रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर जेट इंजन का काम करना है। चलिए सात नंबर Question देखते हैं। सात नंबर Question है, सात नंबर, यदि पृथ्वी का गुरुत्वीय बल अचानक लुप्त हो जाए, कह रहा है अगर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वीय बल अगर अचानक खत्म हो जाए तो निम्न में से सही कथन कौन सा होगा? तो इस चार कथन में से सही कथन कौन सा होगा? तो कह रहा है वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा, और दूसरा कह रहा है वस्तु का द्रव्यमान शून्य हो जाएगा परंतु भार वही रहेगा, और तीसरा ऑप्शन यहाँ पे है वस्तु का द्रव्यमान एवं भार दोनों शून्य हो जाएगा, और चौथा हमारा लास्ट ऑप्शन कथन है इसका वस्तु का द्रव्यमान बढ़ जाएगा। तो ये फर्स्ट इसका आंसर होगा, यानी कि वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान उसका वही रहेगा। भार शून्य होगा लेकिन द्रव्यमान उसका वही होगा, तो ऑप्शन नंबर ए होगा। जब ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशन बल, गुरुत्वीय बल जीरो हो जा, नहीं होता है धरती पर तो क्या होता है? तो वस्तु का भार शून्य हो जाता है और द्रव्यमान वही रहता है। आठ नंबर Question है, ग्रहों की गति के नियम किसने प्रतिपादित किया? हमारे जो सौरमंडल में ग्रह है उसके गति के नियम का प्रतिपादन किन साइंटिस्ट यानी किन वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? तो वो केपलर के द्वारा किया गया। ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन केपलर नामक वैज्ञानिक ने किया। चलिए नौ नंबर Question, सूची यहाँ पे दो सूची दे दिया गया है, यहाँ फर्स्ट सूची और सेकंड सूची। तो फर्स्ट सूची और तुलना करके नीचे दिए गए कूट के अनुसार सुमेलित करें, यानी कि इसमें दो सूची दे दिया गया, इसमें उसके अनुसार सुमेलित करना है। तो फर्स्ट सूची में मैनोमीटर और दूस, दूसरा उसी में फर्स्ट सूची के बी में फेदोमीटर और उसी के सी में क्रायोमीटर और उसी के डी में है डेजीमीटर। और दूसरा दे दिया गया है यानी कि किस आ, किस उपकरण से किस चीज़ की माप किया जाता है उसके अनुसार यहाँ पे मिलाना है, किस चीज़ से आ, किस उपकरण से किस चीज़ का माप किया जाता है उसके अनुसार मिलाना है। और दूसरा सूची में दे दिया गया है, पहला में है समुद्र की गहराई, दूसरा में है गैस का दाब, तीसरा में है गैस का घनत्व और चौथा में है निम्न ताप। ये नौ नंबर Question का सुमेलित करना है, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। नौ नंबर का यहाँ पे सुमेलित करना है, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हो जाएगा यानी कि मैनोमीटर से, यानी कि मैनोमीटर से आ, मैनोमीटर से गैस का दाब का माप किया जाता है। मैनोमीटर से गैस के दाब का माप किया जाता है। मैनोमीटर से गैस के दाब का माप किया जाता है। वहीं पे फेदोमीटर से, वहीं पे फेदोमीटर से समुद्र की गहराई का माप किया जाता है। फेदोमीटर से समुद्र की गहराई और गैस का घनत्व, और गैस का घनत्व किया जाता है क्रायोमीटर से, सॉरी क्रायोमीटर से, ऑप्शन नंबर इसका ए है, सी का, सी का क्रायोमीटर से निम्न ताप का माप किया जाता है। क्रायोमीटर से निम्न ताप का माप किया जाता है। और डेजीमीटर, तो डे, डेजीमीटर से गैसों का घनत्व का माप किया जाता है। गैस के डेजीमीटर से गैस के घनत्व का माप किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं, इसका ऑप्शन नंबर ए होगा आंसर, इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए बढ़ते हैं दस नंबर Question की तरफ। निम्न में से किस विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्ध्य अधिकतम होती है? कह रहा है पराबैंगनी किरण की, अवरक्त किरण की, अवरक्त की और दृश्य प्रकाश की, गामा किरण की। तो इसके में से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा? तो वो अवरक्त यानी कि इंफ्रारेड, इंफ्रारेड अवरक्त का होगा सबसे ज़्यादा तरंग, चुंबकीय विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा अवरक्त की होता है। चलिए ग्यारह नंबर Question है, ध्वनि स्वर की पिच निर्भर करती है, यानी कि ध्वनि की पिच किस पे निर्भर करती है? ध्वनि की पिच किस पे निर्भर करती है? तो वो आवृत्ति पे निर्भर करती है। ध्वनि की जो पिच होती है, साउंड पिच, वो आवृत्ति पर निर्भर करती है। बारह नंबर Question, घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः, घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः यानी कि डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक वायरिंग इस किस श्रेणी क्रम में जुड़े होते हैं, यानी कि घरेलू घर में जो वायरिंग होता है वो किस किस क्रम में वायरिंग किया जाता है। घरेलू वायरिंग को हमेशा ही समानांतर क्रम में किया जाता है। घरेलू वायरिंग को हमेशा ही यानी कि समानांतर क्रम में किया जाता है, कभी भी श्रेणी क्रम में नहीं किया जाएगा, कभी भी श्रेणी क्रम में घरेलू का वायरिंग नहीं किया जाएगा। चलिए तेरह नंबर Question है, निम्न में से कौन सी युक्ति, निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत चुंब विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो यहाँ पे दे दिया गया प्रेरक यानी कि इंडक्टर, डायनेमो और ट्रांसफर और मोटर। फिर से Question को रिपीट एक बार और से कर देते हैं। निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो वो है मोटर। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली है मोटर। चलिए चौदह नंबर Question, कंप्यूटर आंकड़े में गलत को निम्न में से क्या कहते हैं? कंप्यूटर के आंकड़े में यानी कि कंप्यूटर लैंग्वेज में यानी कि आंकड़े में गलत को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर आंकड़े में गलत को हमेशा ही बग के नाम से जाना जाता है। Bug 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 ब्यूजी बग के नाम से जाना जाता है, बग। पंद्रह नंबर Question, एक कंप्यूटर की स्मृति यानी कि मेमोरी को प्रायः किलोबाइट या मेगाबाइट द्वारा व्यक्त किया जाता है, तो एक बाइट है। फिर से Question को करें, एक कंप्यूटर की स्मृति यानी कि मेमोरी को प्रायः किलोबाइट या मेगाबाइट द्वारा व्यक्त किया जाता है, तो एक बाइट क्या है? तो एक बाइट आठ बाइनरी अंक है, एक बाइट आठ बाइनरी अंक है। बाइनरी इसका अंक होता है, उस, उसी के उसी को यहाँ पे आठ बाइनरी अंक का किया गया है।
सोलह नंबर Question है, पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का क्या होता है? तो द्रव्यमान एवं भार दोनों शून्य हो जाता है। पृथ्वी के केंद्र पर बात किया जा रहा है, द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है और भार, भा, भार शून्य हो जाता है। और सी नंबर है द्रव्यमान शून्य हो जाता है, भार अपरिवर्तित रहता है। और डी नंबर है द्रव्यमान व भार दोनों अपरिवर्तित रहते हैं। तो पृथ्वी के केंद्र पर क्या होता है? तो पृथ्वी के केंद्र पर द्रव्यमान अपरिवर्तित होता है, भार शून्य हो जाता है। हमेशा याद रखिए पृथ्वी के केंद्र पर द्रव्यमान का ब-, में बदलाव नहीं होता है, लेकिन उसका भार शून्य हो जाता है। द्रव्यमान में बदलाव नहीं होगा लेकिन उसके भार में भार उसका शून्य हो जाएगा। सत्रह नंबर Question देखते हैं, गन मेटल किसकी मिश्र धातु है? गन मेटल किसकी मिश्र धातु है? तो गन मेटल तांबा, टीन, जिंक, यानी कि सी यू और एस एन और जेड एन, यानी कि तांबा, टीन और जिंक का गन मेटल मिश्रण है। तांबा, टीन और जिंक का गन मेटल मिश्रण धातु है, मिश्र धातु है। Question इस प्रकार से भी पूछ दिया जाता है कि गन मेटल क्या है, तो ऑप्शन में ये विभिन्न प्रकार से दे दिया जाएगा, तो उसको अनुसार मिश्र धातु को टिक कर लेना है। अठारह नंबर Question, उन शराब त्रासदियों में, में जिनमें परिणाम स्वरूप अंधता आदि होती है, हानिकारक पदार्थ क्या है? तो शराब त्रासदियों में परिणाम स्वरूप अंधता आदि होती है, यानी कि उसमें शराब में हानिकारक पदार्थ कौन सा होता है? शराब में हानिकारक पदार्थ तो मेथिल एल्कोहल, मेथिल एल्कोहल जो होता है वो शराब का हानिकारक पदार्थ होता है, शराब का हानिकारक पदार्थ होता है मेथिल एल्कोहल। भारी जल एक प्रकार का है, भारी जल एक प्रकार का क्या है? तो भारी जल एक प्रकार का मंदक है, भारी पर जल एक प्रकार का मंदक है। तो भारी जल कौन है? D two O, D two O है जो भारी जल है, डी टू ओ। और हम लोग पीते हैं H two O, H two O हम लोग पीते हैं। चलिए बीस नंबर Question, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन की खोज चैडविक द्वारा किया गया, जेम्स चैडविक द्वारा न्यूट्रॉन की खोज किया गया। इक्कीस नंबर Question है, निम्न में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? यानी कि निम्न में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो वो है ऑक्सीजन। प्रकृति में अनुचुंबकीय के रूप में जो है वो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन। चलिए बढ़ते हैं बाईस नंबर Question, निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? बाईस नंबर Question है, निम्न में से कौन सी धातु विद्युत की सबसे अधिक सुचालक है? तो यहाँ पे सब सभी लोग जानते हैं चांदी जो है, चांदी वो धातु की सबसे अच्छा कंडक्टर है, यानी कि सबसे बढ़िया कंडक्टर है, लेकिन इसका उपयोग नहीं किया जाता। क्यों नहीं किया जाता है? क्योंकि इसका, इसको जब लगा दिया जाएगा तो इसको चोरी बहुत ज़्यादा मात्रा में होने लगेगा और सरकार को घाटा होने लगेगा। तो इसीलिए चांदी का उपयोग नहीं, नहीं करके और तांबा का उपयोग किया जाता है। बिजली के वायर के रूप में अधिकतर तांबा के रूप में किया जाता है।
चौबीस नंबर, तेईस नंबर Question है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? चौ तेईस नंबर Question है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। और एक बात और बता दें, सात से कम वाले जिसका पीएच मान होगा वो अम्ल होता है, सात से कम पीएच मान वाले अम्ल होता है, और सात से आगे जैसे ही बढ़ता है वो क्षारीय होता है, सात से आगे बढ़ता है वो क्षारीय होता है। और चलिए चौबीस नंबर Question में आते हैं, निम्न में कौन निम्न दूध निम्न का उदाहरण है, यानी कि निम्न दूध किसका उदाहरण है? निलंबन का, जेल का, प्यास का, छाग का। तो दूध है, दूध है पायस का उदाहरण, दूध पायस का उदाहरण है, दूध जो है वो पायस का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट Question पच्चीस नंबर की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा तत्व उर्वरकों में उपस्थित नहीं होता, यानी कि इनमें से कौन सा तत्व है जो वो उर्वरक में मौजूद नहीं होते? तो वो हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन के अलावा यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार नाइट्रोजन, क्लोरीन और फास्फोरस उर्वरक के रूप में पाया जाता है, उर्वरक में पाया जाता है। चलिए छब्बीस नंबर Question है, नाभिक का आकार होता है, यानी कि न्यूक्लियर, न्यूक्लियस का आकार कितना होता है? छब्बीस नंबर Question है, नाभिक का आकार होता है, तो नाभिक का आकार दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर नाभिक का आकार दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी दिया गया है, तो यहाँ पे डी होगा। सत्ताईस नंबर Question की तरफ बढ़ते, अम्लीय विलयन में डुबाए जाने पर नीले नीले लिटमस पेपर का रंग हो जाता है, यानी कि अम्लीय विलयन में जब हम नीले लिटमस पत्र को डुबा देंगे तो उसका रंग में कौन सा परिवर्तन होगा, यानी कि उसका रंग कौन सा रंग में रंग का रूप धारण कर लेगा, तो वो जो होता है वो लाल, यानी कि नीले लिटमस पत्र को जब हम लाल अम्ल, अम्ल में डालते हैं तो वो लाल रंग के रूप में, लाल रंग में बदल जाता है। चलिए अट्ठाईस नंबर Question भी आ गया, इसमें भी दो सूचियाँ मिला दिया गया है। अट्ठाईस नंबर Question है, इसमें भी दो सूचियाँ दे दिया गया है। ये भी पिछले Question की तरह बहुत ही बढ़िया Question, यानी कि सूची वाले Question तो एग्जाम में एक से दो तीन या आना ही आना है। सूची वाले Question Bihar police के एग्जाम में एक से दो Question आना निश्चित ही निश्चित है। तो इसका मिलाते हैं, आंसर नंबर बी होगा, यानी कि ए का इसका आंसर नंबर बी होगा, यानी कि ए का मलेरिया, तो मलेरिया से कौन सा होगा, तो यहाँ पे ये रक्त का कोशिका, यहाँ पे आप लोग मिला लीजिएगा, आंसर इसका पाँच होगा, आंसर इसका पाँच होगा, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उनतीस नंबर Question है, अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? अल्जाइमर नामक रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो अल्जाइमर नामक रोग में मस्तिष्क का प्रभाव होता है, मस्तिष्क का प्रभाव पड़ता है, मस्तिष्क पे प्रभाव पड़ता है अल्जाइमर में। चलिए तीस नंबर Question है, शरीर में ऊतकों का निर्माण कहाँ होता है, कहाँ कहाँ से होता है? तो यहाँ प्रोटीन से, विटामिन से, कार्बोहाइड्रेट से, वसा से। शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है, शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है। और शरीर में हमारे 20 प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं। शरीर में हमारे 20 प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं, जिसमें से 10 प्रकार का प्रोटीन हमारा शरीर खुद निर्माण कर लेता है, जबकि 10 प्रकार का प्रोटीन हम हम भोजन के माध्यम से लेते हैं। 10 प्रकार का प्रोटीन हम भोजन के माध्यम से लेते हैं और 10 प्रकार का प्रोटीन हमारा शरीर खुद निर्माण कर लेता है। चलिए इकतीस नंबर Question, लार किसके पाचन में सहायक है? यानी कि स्लीवा, लार किसके पाचन में सहायक सहायक है? तो वो स्टार्च के पाचन में सहायक है। लार लार जो है वो स्टार्च के पाचन में सहायक है। चलिए बत्तीस नंबर Question है, मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन यानी कि कब धड़कने लगता है? यानी कि जब बच्चा पेट में रहता है यानी भ्रूणावस्था में रहता है तो उसका हृदय कब से वर्क करना चालू कर देता है? तो उसका हृदय अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में ही उसका मतलब चतुर्थ परिवर्धन के चतुर्थ चौथा सप्ताह से ही उसका हृदय वर्क करना वर्क करने लगता है, यानी कि उसका धड़कने लगता है, स्पंदन करने लगता है। चलिए तैंतीस नंबर Question है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए क्या आवश्यक है? तो यहाँ पे तीन कथन दे दिया गया, उसके अनुसार ऑप्शन में चूज कर लेना है। यानी कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है, जल एवं सूर्य के प्रकाश आवश्यक है, ऑक्सीजन आवश्यक है। तो प्रकाश संश्लेषण के लिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए एक और दो यानी कि क्लोरोफिल आवश्यक है और ऑक्सीजन, जल एवं सूर्य के प्रकाश आवश्यक है। यानी कि ऑक्सीजन की कोई आवश्यकता नहीं है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन की कोई आवश्यकता नहीं, क्लोरोफिल की आवश्यकता है और जल और सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता है। चलिए बढ़ते हैं चौंतीस नंबर Question की तरफ। चौंतीस नंबर Question है, हमारी जीभ का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है, हमारी जीभ का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है तो वो हमारी जीभ का कौन सा भाग है? तो वो अग्र भाग है, यानी कि आगे की भाग है जो हम हमको मीठा चीज जब खाते हैं तो उसका मीठापन का एहसास दिलाता है, हमारे जीभ का अग्रभाग। चलिए पैंतीस नंबर Question की तरफ बढ़ते हैं। पांचवें वर्ग के निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा सर्वाधिक क्षारीय ऑक्साइड बनाता है? यानी कि पांचवें ग्रुप के जो तत्व है वो चार यहाँ पे दे दिया गया, उनके अनुसार कौन सबसे ज़्यादा क्षारीय ऑक्साइड बनाता है? तो वो बी आई. चलिए छत्तीस नंबर Question है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक है? यानी कि संगमरमर, पीतल, पेट्रोलियम कोक, ग्रेफाइट, यानी कि इनमें से कौन सा यौगिक है? तो वो संगमरमर है, संगमरमर जो है वो यौगिक है। चलिए सैंतीस नंबर Question, इस ये भी कूट दे दिया गया और इसको भी मिलान कर रहे हैं, यानी कि सूची एक और दूसरे को मिलाना है, यानी कि तत्व दे दिया गया है और उसका तत्व दे दिया गया और उसका संकेत दे दिया गया है। तो यहाँ पे कह रहा है चांदी, तो चांदी का ए यू होता है, चांदी का ए यू, सोना, सो सॉरी सॉरी चांदी का ए जी होता है, चांदी का ए जी होता है और सोना, सोना का ए यू होता है और पारा का एच जी होता है, पारा का एच जी और सीसा का पी बी, सीसा का पी बी होता है। यानी कि इसमें पाँच है।
इस Question में एक ज़्यादा दे दिया गया है, इसमें तो लेड सीसा तो है इसमें, और क्या है S N A U H G, तो इसका आंसर हो जाएगा Question ठीक है, एक छोड़ के मिलाना है, एक इसमें से छोड़ देना है, यानी कि इधर, इधर पाँच दे दिया, सॉरी इधर पाँच दे दिया गया और इधर चार देगा, लेकिन उसी के अनुसार इधर जो कुट सूची एक में जो दिया गया था तो उसके अनुसार ही मिलाना है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number B, option number B, यानी कि चांदी का हो जाएगा, चांदी का होता है ए जी, सोना का ए यू और पारा का एच जी, पारा का एच जी और सीसा का पी बी होता है। यानी कि इसमें टीन का कोई जिक्र ही नहीं है, टीन का इसमें कोई जिक्र ही नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अड़तीस नंबर Question, मानव समूह संबंधित है, मानव समूह क्या संबंधित है? यह क्लास क्रोडेटा में वर्ग प्राइमेट से, या फाइलम क्रोडेटा के अंतर्गत प्राइवेट क्लास से, या फाइलम मैमेलिया के अंतर्गत प्राइवेट क्लास से, और डी नंबर दे दिया गया फाइलम क्रोडेटा के अंतर्गत क्लास मैमोलिया, मैमोलिया से। तो मानव जो संबंधित है, मानव संबंधित है वो यह फाइलम क्रोडेटा के अंतर्गत क्लास मैमोलिया से, मानव यह फाइलम क्रोडेटा के अंदर अंतर्गत क्लास मैमोलिया से संबंधित है मनुष्य, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। उनचालीस नंबर Question की तरफ बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सी बीमारी मच्छरों द्वारा नहीं फैलती, यानी कि डेंगू ज्वर, फाइलेरियासिस और निद्रालु व्याधि व्याधि और मलेरिया। यानी निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी जो मच्छर उसका वाहक नहीं है, मच्छर उसका वाहक नहीं है, तो ये बीमारी है निद्रालु व्याधि, यानी कि स्लीपिंग सिकनेस, स्लीपिंग सिकनेस ये मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है। चालीस नंबर Question है, जब कोई वस्तु पूरी तरह पानी में डूबी डुबा दी जाती है तो उसकी भार में एक बटा पाँच भाग की कमी हो जाती है, वस्तु का घनत्व क्या होगा? यानी कि जब किसी वस्तु को हम पानी में डुबाते हैं तो उसकी भार में एक बटा पाँच भाग की कमी हो जाती है, तो उस वस्तु के उस वस्तु का घनत्व क्या हो जाएगा? उस वस्तु का घनत्व क्या हो जाएगा? तो उस वस्तु का घनत्व पाँच हो जाएगा। जब उस वस्तु का एक बटा पाँच भाग कहा जाए ना, एक बटा पाँच भाग कहा जाए तो उसका घनत्व जस्ट नीचे यानी कि पाँच भाग हो जाएगा, पाँच घनत्व हो जाएगा। एक बटा पाँच भाग कहा जाए तो उसका घनत्व पाँच हो, हो जाएगा। चलिए बढ़ते इकतालीस नंबर Question की तरफ। बैगनी रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य लंबाई यानी कि वेवलेंथ कितना हो, कितना होता है? बैगनी तरंग वेवलेंथ कितना होता है? तो बैगनी कलर रंग का वेवलेंथ जीरो पॉइंट चार यानी कि जीरो पॉइंट चार माइक्रोन होता है, माइक्रोन यानी कि ऑप्शन नंबर बी होगा जीरो पॉइंट चार माइक्रोन। बैगनी का वेवलेंथ कितना कितना होगा बैगनी कलर का? था जीरो पॉइंट चार माइक्रोन। बयालीस नंबर Question है, जब एक साबुन के बुलबुलों को आवेशित किया जाता है तो क्या होता है? जब हम किसी साबुन के बुलबुले को यानी साबुन के बुलबुले है और इस पर एक चार्ज डालते हैं पॉजिटिव तो क्या होता है? साबुन के बुलबुले को चार्ज देने से क्या होगा? तो इसकी त्रिज्या बढ़ जाएगी। जब साबुन के बुलबुले में हम चार्ज देंगे यानी कि आवेशित करेंगे तो उसका त्रिज्या बढ़ जाएगा, साबुन का त्रिज्या, इसकी त्रिज्या बुलबुले की त्रिज्या बढ़ जाएगी।
तैतालीस नंबर Question, एमरी है, एमरी क्या है? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, अशुद्ध कोर, कोर, कोरंडम और आयरन ऑक्साइड का मिश्रण, पोटेशियम नाइट्रेट, अमोनियम क्लोराइड। तो एमरी है, एमरी है अशुद्ध कोरंडम और आयरन ऑक्साइड का मिश्रण, एमरी है अशुद्ध कोरंडम और आयरन ऑक्साइड का मिश्रण। क्वार्ट्ज घड़ी किस सिद्धांत के अनुसार काम करती है? क्वार्ट्ज जो घड़ी होती है वो किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है? विद्युत चुंबकीय प्रभाव के अनुसार, प्रकाश विद्युत प्रभाव के अनुसार, सीबेक प्रभाव के अनुसार या दाब विद्युत प्रभाव के अनुसार। तो क्वार्ट्ज जो घड़ी होती है वो दाब विद्युत विद्युत के अनुप्रभाव के अनुसार कार्य करती है। हमेशा क्वार्ट्ज घड़ी का आप ध्यान रखिएगा कि वो दा, दाब विद्युत प्रभाव के अनुसार ही काम करेगी क्वार्ट्ज घड़ी। ये बहुत ही बढ़िया Question है, इसको याद रखिएगा। क्वार्ट्ज घड़ी दाब विद्युत प्रभाव के कारण वो कार्य करती है, सिद्धांत के अनुसार, दाब विद्युत प्रभाव सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है। छियालीस नंबर Question की तरफ बढ़ते हैं, क्षुद्रग्रस्त गाय का दूध किस बीमारी को फैलाता है? क्षुद्रग्रस्त गाय का दूध किस बीमारी को आ, किस बीमारी को फैलाता है? तो क्षुद्रग्रस्त जो गाय होता है वो तपेदिक नामक बीमारी को फैलाता है। वो क्षुद्रग्रस्त गाय होता की दूध किस बीमारी को फैलाता है? वो तपेदिक नामक को। सैंतालीस नंबर Question है, पौधे के पोषण के लिए छह तत्व आवश्यक होते हैं। पौधे के पोषण के लिए छह तत्व आवश्यक होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पादप पोषण के लिए आवश्यक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पादप पोषण के लिए आवश्यक नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन है बोरोन, ये तो आवश्यक है, क्लोरीन ये भी आवश्यक है, कोबाल्ट इसी में डाउट है, और मॉलिब्डेनम, मॉलिब्डेनम ये भी आवश्यक है। तो यहाँ कोबाल्ट पौधे के पोषण क्या कहना है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पादप पोषण, तो पादप पोषण के लिए कोबाल्ट आवश्यक नहीं है। अड़तालीस नंबर Question है, पौधे पौधे से अपना भोजन प्राय किस अवस्था में प्राप्त करते हैं? पौधे मृदा से अपना भोजन किस अवस्था में प्राप्त करते हैं? तो विलयन के, कोलाइडल अवस्था से, गैसीय अवस्था से या ठोस अवस्था से। तो पौधे हमेशा मृदा से, पौधे हमेशा मृदा से विलयन अवस्था में भोजन की प्राप्ति करते हैं। पौधे हमेशा मृदा मिट्टी से विलयन की अवस्था अवस्था में प्राप्त करते हैं। विलयन बहुत ही बढ़िया Question है, पौधे हमेशा मृदा से विलयन की अवस्था में भोजन की प्राप्ति करते हैं। उनचास नंबर Question है, हीरे की खनिजीय बनावट इनमें निम्न में इनमें से कौन सा है? हीरे की खनिजीय बनावट इनमें से कौन सा है? तो हीरे की जो खनिजीय बनावट है वो कार्बन है। कार्बन है कौन सा है? तो कार्बन है। हीरे की खनिजीय बना बनावट इनमें से कौन सा है? कार्बन है। चलिए इस वीडियो का लास्ट को लास्ट Question है पचास नंबर Question. इस वीडियो का लास्ट Question पचास नंबर Question, जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो क्या होता है? जब टीवी का स्विच ऑन करेंगे तो क्या होगा? तो ध्वनि तुरंत सुनाई देगी लेकिन दृश्य बाद में दिखाई देगा।
दृश्य तुरंत शुरू होता है लेकिन ध्वनि बाद में सुनाई देता है, क्योंकि ध्वनि प्रकाश की अपेक्षा कम वेग से चलती है। ध्वनि प्रकाश की अपेक्षा कम वेग से चलती है। और तीसरा नंबर है, यह टीवी कंपनी पर निर्भर करता है, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। ये टीवी कंपनी पर निर्भर, यह भी नहीं होगा। श्रव्य और दृश्य दोनों एक साथ शुरू होता है, यह भी नहीं होगा। श्रव्य दृश्य एक साथ थोड़ी ना शुरू होगा। और ये टीवी कंपनी पर भी निर्भर नहीं करता है, ये टीवी कंपनी पर भी निर्भर नहीं करता है। और बी नंबर ऑप्शन का है दृश्य तुरंत शुरू होता है लेकिन ध्वनि बाद में सुनाई देता है, ये भी गलत है। और ए नंबर ऑप्शन है ध्वनि तुरंत सुनाई देती है लेकिन दृश्य बाद में दिखाई देता है, ये बिल्कुल सही है। यानी कि जब टीवी को हम ऑन करेंगे तो ध्वनि तुरंत सुनाई देती है लेकिन दृश्य थोड़ी देर बाद आती है। जब ध्वनि पहले ही आ जाता है।
चलिए पचास नंबर Question की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है जब टीवी के स्विच ऑन किया जाता है तो क्या होता है। जब टीवी का स्विच ऑन करेंगे तो क्या होगा, तो ध्वनि तुरंत सुनाई देगी लेकिन दृश्य बाद में दिखाई देगा, ये भी ये नहीं होगा। ध्वनि तुरंत नहीं सुनाई देता लेकिन ध्वनि तुरंत सुनाई नहीं देता लेकिन दृश्य बाद में, ये नहीं होगा, ये नंबर ऑप्शन नहीं होगा। दृश्य तुरंत शुरू होता है, हो जाता है लेकिन ध्वनि बाद में सुनाई देती है क्योंकि ध्वनि प्रकाश की अपेक्षा कम वेग करती है, ध्वनि प्रकाश की अपेक्षा कम वेग करती है, तो बी नंबर ऑप्शन होगा। पचास कहने की लास्ट Question इस वीडियो को सेशन का बी नंबर ऑप्शन होगा। तो आप हमारे चाहे इसी प्रकार वीडियो, ये थर्ड पार्ट था साइंस Question का, थर्ड पार्ट था और फोर्थ पार्ट का इसी चैनल पे लॉन्च किया जाएगा। फोर्थ पार्ट साइंस Question का इसी चैनल पे लॉन्च किया जाएगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। धन्यवाद।